जय हिंद। फिलहाल तेल की कीमतों को लेकर भारी विवाद चल रहा है। हर बार की भांति इस बार भी तेल की कीमतों को लेकर काफ़ी विवाद चल रहा है। हर बार तो हमारे देश में विवाद होता था, इस बार हमारे देश में विवाद नहीं है। हर बार हमारे देश में विवाद क्या था कि तेल की कीमतें इतनी आसमान छू रही है, मोदी सरकार क्या कर रही है, योगी सरकार क्या कर रही है, बीजेपी क्या कर रही है, आम आदमी पार्टी क्या कर रही है, कांग्रेस क्या कर रही है, तो इसमें हिंदू क्या कर रही है, मुस्लिम क्या कर रही है, इसमें तमाम प्रकार के आरोप लगते थे सरकारों पे, कोई बीजेपी के खिलाफ तो कोई कांग्रेस के खिलाफ, इस प्रकार के लोग तमाम फब्तियां कसते थे, तमाम प्रकार के कमेंट करते थे, लोग अपने अपने ओपिनियन देते थे, अपने अपने बयान देते थे। लेकिन अबर की जो घटना, लेकिन इस बार की जो घटना है वह हमारे देश की नहीं है। हमारे देश में ना ही तेल के दामों में अधिक वृद्धि के कारण से ये घटना चर्चित में आई है, ना ही हमारे देश में तेल के दाम कम होने वाली है, इसलिए ये घटना सामने आई है। ये घटना पर है जो तेल उत्पादन करते हैं उन सभी देशों के बारे में है। तेल उत्पादन हमारे यहाँ यानी हमारे जो पूरा वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा सब कौन सब करते हैं वही, और उन लोग इस प्रकार की घटना में क्यों उलझे हुए हैं उसको जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले OPEC, OPEC या OPEC+ क्या टूट सकता है? अब हम लोग समझने की कोशिश करते हैं OPEC या OPEC+ कैसे क्या होता है। OPEC का मतलब होता है organisation of the petroleum exporting country. जिन सभी देशों में पेट्रोल डीजल गैस भारी मात्रा में पाया जाता है, जहां पे या इसका उत्पादन काफी मात्रा में होता है, जहां से इसका निर्यात करते हैं लोग, विदेशों में इसको भेजते हैं, बेचते हैं, वही सब देशों का एक समूह है यानी एक संगठन है, उसी का नाम दिया गया है OPEC. और OPEC को ही बाद में मॉडिफाई करके इसे और भी इसमें देशों को जोड़कर इसको OPEC+ बनाया गया। ये OPEC से OPEC+ उसी प्रकार से मॉडिफाई किया गया है जैसे nato से nato प्लस को मॉडिफाई किया गया है। जैसे america क्या किया कि द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात, यानी द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 तक चला था, तो इसके पश्चात इन्होंने इसको जब फिनिश करने के पश्चात क्या हुआ, america एक गुट बनाया, एक संगठन बनाया जिसका नाम nato दिया गया। अब america इसमें क्या किया, काफी सारे देशों को जोड़ दिया, america, कनाडा, फ्रांस, ब्रिटेन, इस प्रकार से तमाम ऐसे देश थे जिनको उसमें nato में जोड़ दिया, जापान और भी अन्य तरह के कई देश थे जिसे उस, जिसको वह क्या किया nato में जोड़ दिया। इसके पश्चात वह क्या किया कि दिन प्रतिदिन दिन प्रतिदिन इसमें nato में सुधार करते गया, nato के नियमों में सुधार किया गया कि इसके सैनिक आके सभी देशों में मार करेंगे, इस पर किसी भी देश अगर हमला करता है nato के किसी भी एक सदस्य पे, तो nato सभी देश उस पर मिलकर हमला करेगा, सभी देश उसको मिलकर मारेगा। जैसे वही वाला बात हो गया कि अगर मेरा घर में से किसी एक को तुम मारोगे तो हम लोग पूरा घर वाला उठ के तुमको मारेंगे, या तो तुम मेरे गांव के किसी एक व्यक्ति को मारोगे तो मैं हम पूरा गांव वाले मिल के तुमको मारेंगे। इस प्रकार से यहाँ पे क्या किया america, इस प्रकार से नियम बना लिया, जिसमें से पहले कम देश था, दिन प्रतिदिन इसमें जोड़ते जोड़ते फिलहाल अभी इकतीस देश कर दिया गया। अभी फिलहाल कितने देश है, अभी फिलहाल इसमें nato में इकतीस देश है। इसी प्रकार से इसको इसी प्रकार से OPEC से OPEC+ यानी OPEC का भी इसी प्रकार से जितने भी तेल निर्यातक देश थे उन लोग का एक संगठन बनाया गया। अब उन लोग को संगठन क्यों बनाया गया? क्योंकि उन लोग जानते थे कि अलग अलग हम लोग यदि टूटे हुए रहेंगे, विभाजित रहेंगे तो हम लोग के तेल के दामों में भिन्नता मिलेगी और तेल के दामों में भिन्नता होने के कारण हम लोग तेल से अच्छी कमाई नहीं कर पाएंगे, जो हम लोग के यहाँ जो खनिज है वो अच्छा नहीं कर पाएंगे। अब जैसे मार्केट में आप लोग भी जाते हो तो सब्जी खरीदना या फिर कुछ करने के लिए, तो वहाँ पर आप लोग देखते हो कि पूरा बाजार में सब्जी का रेट लगभग सेम होता है। अगर थोड़ा सा भी कहीं पे लो होता है तो वहीं पे आदमी क्या करता होता है, भीड़ जमा के वहीं पे सब्जी पूरा खरीदना शुरू कर देता है। तो इसी प्रकार से OPEC वालों ने, तेल निर्यातक देशों ने, जैसे सऊदी अरब, ईरान, इराक, इस प्रकार से कई ऐसे देश थे जिन्होंने इसका प्लान बनाया, एक नियम बनाया कि हम लोग क्यों ना सभी देश एकजुट हो जाए। और एकजुट मतलब कि हम लोग को सभी को क्या करना चाहिए कि तेल एक लिमिट मात्रा में बेचना चाहिए और एक उचित मूल्य पर बेचना चाहिए। किसी में कोई भी दाम में अधिक कम कम ज़्यादा, यानी किसी के कोई भी देश डीजल पेट्रोल को ज़्यादा अंतर में नहीं बेचेगा किसी से। इस प्रकार से लोग एक संगठन बना लिया। और संगठन बनाने के पश्चात क्या हुआ कि अगर सऊदी अरब अगर बेच रहा है बीस डॉलर प्रति बैरल के हिसाब से अगर पेट्रोलियम बेच रहा है, तो उसका बगल वाला जो देश है, ईरान भी है, इराक भी है, उन लोग भी कैसे बेचेगा, बीस डॉलर प्रति बैरल, बीस डॉलर प्रति बैरल। इस प्रकार से सब नियम बना लिया। अब यही नियम को जोड़ते जोड़ते इन्होंने जिस समय OPEC बनाया उस समय कम ही देश थे, अब इन्होंने बाद में OPEC+ बना लिया। OPEC+ जिससे nato से nato प्लस बनाया। अब america क्या कर रहा है, nato में बहुत सारे देश को जोड़ रहा है, बहुत सारे देशों को जोड़ने की कोशिश कर रहा है, जिसमें एक इंडिया भी शामिल है। इंडिया को भी वह जोड़ने की कोशिश कर रहा है, बट इंडिया बोलता है ना रे बाबा ना, हम जिस समय जुड़ जाएंगे, इंडिया जिस समय जुड़ जाएगा उसमें, उस समय बोलेगा कि तुम हमको बर्बाद कर देगा। आने हुआ चोटा बिन फसूद में किसी के यहाँ मारधाड़ करवाते रहेगा। वो america किसी को भी शांत से रहने नहीं देगा, वो बगल में आता है किसी को मारने, हमारा यहाँ डेरा डाल के बैठा रहेगा। इस प्रकार से हम लोग को बहुत सारी समस्या हो जाएगी nato में जुड़ने के बाद। अभी तो हम लोग फिलहाल सोचते हैं कि जब america हमारा nato में जोड़ लेता तो अच्छा रहता कि हम क्या करते, चाइना से लड़ाई कर लेते, उसके बाद पूरा nato आ जाता है हमारा पीछे लड़ाई करने के लिए। लेकिन उससे ज़्यादा हम लोगों को नुकसान है, चाइना से लड़ाई करने से ज़्यादा हम लोगों को नुकसान है nato में जुड़ने से। अब ये नुकसान कैसे, america जहां भी मारधाड़ करवाएगा हम लोग को खिंचले चलेगा, हम लोग को हर समय दुनिया में मारधाड़ करते रहना पड़ेगा। और मारधाड़ नहीं करेंगे तो हम लोग nato का सदस्य नहीं बन पाएंगे, nato में हम लोग परमानेंट नहीं रह पाएंगे। और america कहीं ना कहीं वो आए दिन दुनिया में कहीं ना कहीं america मारधाड़ करते रहता है, चाहे वह पाकिस्तान में करे, सीरिया में करे, ईरान में करे, इराक में करे, सऊदी में करे, चाहे नॉर्थ कोरिया में करे, जापान में करे, चाहे वह अपना घर में करे, दुनिया में वो आए दिन कहीं ना कहीं वह मारधाड़ करते रहता है। और वह मारधाड़ के कारण क्या होता है कि वह देश उसमें दुनिया में तमाम देश है जो उसके सपोर्ट में कूदते रहते इधर उधर। और भारत उस समय जब उसके पश्चात भारत यदि nato में जुड़ जाता है तो america कभी भारत को चैन से बैठने नहीं देगा, जिसके साथ मारधाड़ नहीं है। भारत अब चल जाएगा रूस को मारने के लिए, तो इंडिया क्या रूस को जाएगा मारने के लिए? भारत चल जाएगा फ्रांस को मारने के लिए। खैर फ्रांस को तो नहीं मारेगा, फ्रांस nato का ही सदस्य है, लेकिन सपोज that के लिए कि अगर फ्रांस को चल गया, america चल गया फ्रांस को मारने के लिए, तो क्या इंडिया चल जाएगा फ्रांस को मारने के लिए? इसी प्रकार से america किसी को भी मारने चल जाए तो इंडिया सभी के साथ दोस्ती अपने बिगाड़ते चले। इस प्रकार से क्या होगा, इंडिया के लिए समस्या खड़ा हो सकता है। तो उसी प्रकार से OPEC वाले ने मिलकर एक OPEC+ का गठन किया। OPEC+ का गठन क्यों किया, इसमें और भी देशों को जोड़ा गया। इसी प्रकार से ये OPEC को बदलकर इसमें OPEC+ इसको संशोधन करके इसमें सुधार करके OPEC+ किया गया। इसका नाम OPEC+ क्यों दिया गया? क्योंकि इसमें और अधिक देशों को जोड़ा गया, ऐड किया गया। अभी OPEC+ में टोटल चौदह देश है। ये OPEC+ के जितने सारे देश है उन सभी में नियम बन गया कि इतने बैरल यानी कोई साठ डॉलर प्रति बैरल के हिसाब से बेच रहा है तो साठ डॉलर प्रति बैरल से बेचना है। और इसकी मात्रा में भी इसको सुधार किया गया कि तुम दिन भर में हो सकता है कि तुम्हारा तुम किसी देश को पाँच सौ बैरल तुम्हारा लिमिट है, पाँच सौ बैरल देना है तो तुम पाँच सौ बैरल ही दे सकते हो, इससे ज्यादा तुम एक हज़ार बैरल नहीं दे सकते। इसको लिमिट लगा दिया। तो दिन प्रतिदिन क्या हम क्यों दिन प्रतिदिन छिट रहा, अब हम लोग इसको समझने की कोशिश करते हैं। हम लोग OPEC, OPEC plus, NATO, NATO plus हम लोग समझ लिए। अब हम इस विवाद की ओर चलते हैं। वर्तमान समय में सऊदी अरब जो है वह तेल की कीमतों में इजाफा करना चाहता है, वह तेल के प्राइस को बढ़ाना चाहता है, लेकिन वह बढ़ा क्यों नहीं पा रहा है? क्योंकि दुनिया में सारे देश जो है वह इस देश से नहीं तो दूसरे देश से, दूसरे देश से नहीं तो तीसरे देश से वह सस्ते तेल मंगा रहे हैं। जैसे अभी आप लोगों ने देखा होगा कि रसिया यूक्रेन के वार में रूस ने पूरा एकदम धमाका करके पूरा एकदम क्या किया, तेल बेचा भारी मात्रा में, चीन भी खरीदा, इंडिया भी खरीदा, और इंडिया इतना हद तक तेल खरीदा कि दुनिया में नंबर वन निर्यातक बन गया। इंडिया में तेल निकलता भी नहीं है, इंडिया के अपने घर में तेल निकलता भी नहीं, रूस से मंगा रहा है। यहाँ पे पूरा जामनगर के जो रिफाइनरी मशीन है उसमें पूरा रिफाइंड कर रहा है और दुनिया को सप्लाई कर रहा है इंडिया। दुनिया का नंबर वन निर्यातक बन गया इंडिया। अब समझ सकते हैं सब पैसा इंडिया कमा रहा है, वहां से तेल मंगा रहा है, यहाँ मजदूर को रोजगार मिल रहा है, वहां से रूस से तेल मंगा रहा है, रूस से तेल मंगाने के पश्चात यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ रिफाइनरी कर रहा है, रिफाइनरी करने के दौरान यहाँ मजदूर को रोजगार मिल रहा है, रोजगार मिलने के पश्चात क्या हो रहा है कि यहाँ पे पैसा भी आ रहा है, पैसा आने से या फिर दूसरे देश में बेच भी दे रहा है, यहाँ से भी प्रॉफिट, डबल प्रॉफिट आने, रोजगार मिलना और दूसरा मुनाफा कमाना तेल को बेचकर, दोनों तरह से इंडिया प्रॉफिट कमा रहा है। तो इस प्रकार से क्या हुआ, दुनिया के तमाम देशों में अभी दुनिया दुनिया के ऐसे कई देश हैं जो अभी भारत से तेल खरीद रहे हैं। भारत खुद ही पेट्रोलियम रूस से खरीद रहा है और वहां से रिफाइनरी करके इंडिया से, इंडिया के जामनगर रिफाइनरी मशीन में इंडिया रिफाइनरी करके इसको और, और दुनिया के दूसरे देशों में से सप्लाई कर रहा है। दूसरा लोग पूरा तेल यहाँ से पूरा सप्लाई कर रहा है। तो इस प्रकार से क्या हुआ है, सऊदी अरब, ईरान, इराक, ये सारे जितने भी देश है तेल उत्पादक वाले, इन सभी देशों में से क्या हुआ है, तेल की खरीदारी में काफी कमी आ गई है। तेल को खरीदना लगभग लगभग क्या हुआ है कि काफी डाउन देखा गया, काफी नीचे स्तर हो गई। तो लोग तेल ज्यादा खरीद नहीं रहे, लोग इंडिया उसको सप्लाई कर दे रहा है, लगभग वही कीमत पे इंडिया सप्लाई कर दे रहा है जो ईरान व इराक करते हैं। तो इसी के चलते सऊदी अरब का कहना है कि तेल दुनिया नहीं खरीद रही है, हम लोग तेल की कीमतों में इजाफा नहीं कर पा रहे हैं ढंग से, तो हम लोग क्या करते हैं कि तेल की कटौती करते हैं, तेल को हम लोग घटाते हैं। तो उन्होंने क्या किया कि तेल का उत्पादन घटा दिया। हम लोग जानते हैं किसी भी चीज़ को उत्पादन यदि हम लोग कम करते हैं, किसी भी चीज़ का हम लोग उत्पादन यदि कम कर देंगे तो क्या वो उसका मूल्य में उसका सीधा सीधी इजाफा में देखने को मिलेगा। जैसे भी प्राकृतिक आपदाओं के कारण, जैसे बाढ़ जैसे प्राकृतिक आपदा और भी गर्मी जैसे प्राकृतिक आपदाओं के कारण क्या हुआ है कि अभी काफ़ी मात्रा में टमाटर की फसल, मिर्च की फसल नष्ट हो गई और इसकी कीमतों में हम लोग भारी उछाल देखे। अभी टमाटर लगभग ढाई सौ रुपये के जी तो कहीं डेढ़ सौ रुपये के जी, कहीं दो सौ रुपये के जी। उसी प्रकार से हरी मिर्च कहीं दो सौ रुपये के जी, कहीं ढाई सौ रुपये के जी तो कहीं डेढ़ सौ रुपये के जी हम लोगों को मिला है। तो इसी प्रकार से क्या हुआ कि जब ये इसका सामान जब घटा मार्केट में तो इसके दामों में इजाफा हुआ। उसी प्रकार से सऊदी अरब का कहना है कि तेल हम लोग मार्केट में घटाएंगे, इसके पश्चात क्या होगा, इसके दामों में वृद्धि देखने को मिलेगी। तो वह तेल की मात्रा को कटौती करना चाहता है, तेल को वह नीचे दबा के रखना चाहता है, अभी ज्यादा तेल वह नहीं बेचना चाहता है तेल की कीमत, ताकि वह सऊदी अरब क्या कर सके, तेल की कीमतों की मात्रा को इजाफा कर सके, बढ़ा सके। लेकिन वो सभी देश जो ईरान है, इराक है और भी अन्य देश है, वहाँ पे क्या करते हैं कि इनका जो जीडीपी जो टिका हुआ है, देश की जो स्थिति जो टिका हुआ है, वह किस पर टिका हुआ है, इसी पे, तेल पे ही टिका हुआ है। ये लोग तेल बेचता है तो खाता है। जैसे मान लीजिए कि आपका काम है कि दिन भर खिलौना बेचे तो शाम को रोटी खाना, उसी इसी प्रकार से इन सभी देश है, जैसे ईरान है, इराक है, इसी प्रकार से कई ऐसे देश है जिनका जिन, जिनका जीवन पूरा किस पर टिका हुआ है, तेल पर टिका हुआ है। ये सब क्या करता है, प्रत्येक दिन उन लोग तेल बेचता है तो अब यहाँ पे घर में नमक रोटी या फिर दाल रोटी जो भी उन लोग खाता है। तो इसी प्रकार से सऊदी अरब, सऊदी अरब में तो बहुत सारे टूरिस्ट भी आ जाते हैं मुस्लिम धर्म के, तो वहाँ पे क्या होता है कि वहाँ पे उतना इफेक्ट नहीं पड़ता, उधर से भी कुछ पैसा आ जाता है। लेकिन ईरान इराक में उतना ना आने के कारण क्या होता है, इसका पूर्ण रूप से जो अर्थव्यवस्था है वह तेल पर टिका हुआ है। जैसे कि श्रीलंका का पूर्ण रूप से जो स्थिति थी, जो पूर्ण रूप से जो उसका जो इकोनॉमी था वह किस पर टिका हुआ था, टूरिस्ट पर। वहां पे टूरिस्ट लोग आते हैं, वहां पे क्या होता था, वहां की इकोनॉमी सही होती थी, वहां पर जीडीपी वगैरह सारा जो देश की स्थिति थी सारा उचित रूप से चल पाता था। कोरोना समय में क्या हुआ, टूरिस्ट आना बंद कर दिए, इकोनॉमी पूरा श्रीलंका की क्या हो गई, श्रीलंका की इकोनॉमी क्या हुई, पूर्ण रूप से चौपट हो गई, पूर्ण रूप से डाउन हो गई। उसी प्रकार से जब ये तेल बेचना बंद कर देंगे, कौन से देश, ईरान है, इराक है, इन सभी देश जब तेल बेचना बंद कर देंगे तो इनकी क्या होगी, पूर्ण रूप से स्थिति पूरा गंभीर हो जाएगी और इनके लिए समस्या उत्पन्न हो जाएगी। तो इसलिए उन्होंने सऊदी अरब के ये लोग बात नहीं मान रहे, हम इसके मात्रा में भाई कटौती नहीं करेंगे। पहले दस रुपया के अगर दस दस रुपये का अगर दस बैरल अगर बेचते थे, दस रुपये सौ रुपये आता था तो हमारा गुजारा होता था। तभी सऊदी अरब का कहना है कि कि अगर तुम दस रुपया ही बेचो लेकिन पाँच ही बैरल बेचो, इसका आधा कर दो तो पचास रुपया भी आएगा, उससे गुजारा करो, लेकिन उतना तो इसका होगा नहीं, सौ रुपया इसका खर्च लगता है, तो ये कहाँ से गुजारा करेगा, इसका कर्ज विदेशों पर बढ़ने लगेगा और जितना का यह तेल में मुनाफा नहीं करेगा उससे ज़्यादा इसका नुकसान हो जाएगा। तो इसी प्रकार से इन्होंने इन सभी देशों ने, दुनिया के कई देश ने इसको तेल की कटौती की, यानी तेल की मात्रा में कटौती को मना कर दिया है कि हम तेल की मात्रा में कटौती नहीं करेंगे। तो इसी प्रकार से क्या हुआ कि सऊदी अरब का दबाव इन सभी देशों पे देखने को मिलता है कि तेल की मात्रा में कटौती किया जाए, तेल की कम, तेल को कम निकाला जाए, तेल को दुनिया को कम सप्लाई किया जाए। लेकिन यह भी करके देखे लोग कुछ हद तक, लेकिन कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। रूस उसके लिए पूरा पूर्ति कर दे रहा था, रूस उस कोई कसर नहीं छोड़ा इन लोगों को पूर्ति करने में, लेकिन कोई इफेक्ट नहीं आया। जिसके पश्चात क्या हुआ कि यह विवाद उत्पन्न हो गया, या विवाद उत्पन्न हो गया, और जिसका परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि OPEC टूटने के कगार पे, और OPEC यदि टूटा तो इसका परिणाम स्वरूप क्या होगा कि तेल की कीमतों में भारी कमी आएगी, और भारी कमी यहाँ तक कि लगभग 35 डॉलर प्रति बैरल की कमी आ जाएगी। यानी अभी एक बैरल की कीमत लगभग उनासी अस्सी रुपये है, जो लगभग 35 आ जाएगी तो लगभग 45 बच जाएंगे, यानी लगभग 60% की कमी, अब यानी लगभग 60% इसके दाम बच जाएगी, यानी 40% की कमी आ जाएगी इसके दामों में। इतनी बड़ी गिरावट इन सभी देशों के लिए एक समस्या बनकर उभर सकती है। दुनिया में सबसे अधिक अभी तेल की मात्रा है तो वह america के पास है, लेकिन चोट्टा america कभी निकालता नहीं है भैया, वो कभी नहीं निकालेगा। दुनिया के तमाम देश में वो हथियार बेच के पैसा कमाएगा, दुनिया के तमाम देश में वह मारधाड़ करवा के पैसा कमाएगा, कुछ भी करके करेगा। दुनिया के तमाम देश से वह तेल खरीदेगा, दुनिया के कई देशों से वह तेल खरीद के अपने यहाँ स्टॉक रखता है। दुनिया में भी सबसे अधिक तेल का स्टॉक रखा है तो वह america है, वह भी विदेशों से खरीद के, और सबसे यहाँ भंडार भी है तेल का तो वह america है, लेकिन वह अपना तेल निकालता नहीं है। जब दुनिया में जब तेल खत्म हो जाएगा, जब या तो हम लोग जानते हैं कि तेल खत्म होने वाला संसाधन है, जब यहाँ तेल जब दुनिया में खत्म हो जाएगा, इसके पश्चात america क्या करेगा, वो अपना तेल निकालेगा और वह वह क्या करेगा कि वह भारी मात्रा में बेचकर वह अपने देश के जीडीपी को, इकोनॉमी को वह काफी अधिक मजबूत करेगा। कौन? america. ऐसी स्थिति है america की, ऐसा नियम है america की। america चोट्टा जिसके पीछे भी पड़ता है उसको बर्बाद करके रख देता है। पाकिस्तान के पीछे पड़ा, पाकिस्तान को भी भीख मंगा के छोड़ दिया है। यूक्रेन के पीछे पड़ा, यूक्रेन को पूरा झोंस के भी धर दिया, पूरा उसको युद्ध में झोंक दिया, पूरा उसको मुरा दिया यूक्रेन को, यूक्रेन को भी बर्बाद कर दिया। सीरिया के पीछे पड़ा, सीरिया को बर्बाद कर दिया। जापान के पीछे पड़ा, जापान को बर्बाद कर दिया था। खैर जापान अभी लाइन में आ गया, वह अपने पटरी पे लगभग फिर से आ गया। जर्मनी के पीछे पड़ा था, जर्मनी को बर्बाद कर दिया, जर्मनी भी अपने लाइन में आ गया, फिर से वह अपने पटरी पे आ गया जर्मनी का भी इकोनॉमी। ये जिसके भी पीछे पड़ता है उसको बर्बाद कर देता है। वही अब जो नियम है वह चाइना अपना लिया है, चाइना भी जिसके पीछे पड़ता है उसी को बर्बाद कर देता है। श्रीलंका के पीछे पड़ा, श्रीलंका बर्बाद। पाकिस्तान के पीछे पड़ा, पाकिस्तान बर्बाद। नेपाल के पीछे हाथ पैर धो के पड़ा हुआ है, नेपाल को भी ये बर्बाद करके ही मानेगा, इसमें कोई शक नहीं, नेपाल को भी ये बर्बाद कर देगा। क्या वजह रही होगी कि दुनिया में अब तेल की मात्रा को कम करना पड़ रहा है, यानी तेल के लोग खरीद कम रहे हैं, जिसके कारण क्या हो रहा है कि उत्पादन में इसकी मात्रा को लोग कम करने के बोल रहे हैं। एक और जनसंख्या काफी तेजी से बढ़ रहा है, लोगों के यहाँ गाड़ी, बाइक, मोटरसाइकिल जो भी है बहुत तेजी से रफ्तार से बढ़ रहा है, लेकिन फिर भी क्या हो रहा है दूसरी ओर तेल की मात्रा में खपत कम क्यों हो रही है? इसके लिए सबसे पहला जो कारण जिम्मेवार है वह है रसिया। रूस रूस यूक्रेन के वार ने रूस को काफी मजबूर कर दिया तेल सस्ते दामों में बेचने पर, जिससे क्या हुआ पूरा दुनिया को वह तेल काफी अधिक मात्रा में और सस्ते दामों पे सप्लाई कर रहा है, जिसके कारण दुनिया क्या हुआ है दुनिया के ऐसे कई देश जो ईरान, इराक, सऊदी अरब से तेल खरीदता था, वह अब रसिया से खरीदने लगा। सऊदी अरब के तेलों में खरीदारी में काफ़ी गिरावट देखने को मिली है, जिसके कारण क्या हुआ कि वे उनकी मात्रा घटाने को मजबूर है, यानी तेल के उत्पादन की मात्रा घटाने को मजबूर है। पहले अगर सऊदी अरब, ईरान, इराक 500 बैरल बेचते थे, तो अभी वो 300 बैरल बेचने के लिए मजबूर है। उतना अधिक मात्रा बेचने में ये देश सक्षम नहीं है। और दूसरा इसका कारण है वहीं पे सरकार, दुनिया के हर एक देश की सरकार अब डीजल पेट्रोलियम को छोड़कर सीएनजी पर जोर दिया है। सीएनजी के अलावा इलेक्ट्रिक वाहनों पर ज़्यादा जोर दिया है, जिससे क्या होता है कि तेल की मात्रा में काफ़ी बचत देखने को मिल रही है। बड़े-बड़े शहरों में प्रदूषणों की कमी में देखी गई है और भी अन्य तरह के कई इससे फायदे हैं, यानी तेल की बचत, प्रदूषणों में कमी, अधिक सुविधा, इस प्रकार से कई भी ऐसे और सस्ता भी है इसकी अपेक्षा। तो इस प्रकार से क्या हुआ, उन्होंने अपने देश में इलेक्ट्रिक वाहनों को, सीएनजी वाहनों को बढ़ावा दिया, जिसके कारण डीजल पेट्रोल की कीमतों में इजाफा नहीं कर पा रहे। इसके कारण तीसरा कारण है कि बहुत सारे देश हैं जिनके यहाँ टेक्नोलॉजी डेवलप हो चुका है, उन्होंने क्या किया है कि डीजल पेट्रोल में वो इथेनॉल को मिलाना शुरू कर दिया है। इथेनॉल को मिलाने से क्या कर, हो रहा है कि उसके यहाँ जो डीजल पेट्रोल की जो मात्रा है तो बढ़ जा रही है। और मान लीजिए कि आप एक लीटर पेट्रोल लिए और एक लीटर इथेनॉल लिए, तो अगर ये इसको मिलाकर दो लीटर हो गया और अगर ये काम कर जाता है तो क्या हुआ कि आपके यहाँ एक लीटर, जहाँ पहले आप दो लीटर तेल खरीदते थे वहाँ आप एक लीटर में कमा रहे हो, एक लीटर में गुजर कर रहे हो। तो इससे क्या होता है कि जहाँ पहले आपकी दो लीटर, जहाँ जाने में आपको पहले दो लीटर तेल खपत करनी पड़ती थी, अब आपको एक ही लीटर में वहाँ पे काम निकल रहा है। इथेनॉल बनता कैसे? सड़े गले खाद्य पदार्थों से बनता है। I hope ये वीडियो आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग खैर इन देशों के बारे में क्या सोचते हैं आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। और क्या लगता है आप लोगों को कि OPEC या OPEC प्लस टूटेगा? आप लोग उम्मीद है, और अगर टूट जाता है तो फिर क्या होगा, आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। तब तक के लिए धन्यवाद।